हेलो ऑल, इस वीडियो में हम देखते हैं कि जब हम अमाउंट किसी को पे करते हैं फुल Settlement में तो क्या एंट्री हम करते हैं। जैसे कि paid rupees seventy eight hundred to Rohit in full settlement of rupees eight thousand. और इसकी डेट देख लो, डेट अगर इसकी है two thousand twenty one मई 21। तो ये एंट्री है। इसमें देखो आप कैसे करोगे। देखो रमेश को आप पे कर रहे हो, पे कर रहे हो का मतलब क्या होगा, रमेश से आपने कुछ सामान पहले खरीदा होगा, परचेज किया होगा। परचेज कितने का किया होगा आपने, आठ हजार रुपये का सामान पे किया होगा। अब जब आप उसको पे कर रहे हो तो आप सेवेंटी एट हंड्रेड पे कर रहे हो फुल Settlement, यानी कि आपके पास से कैश कितना गया, सेवेंटी एट हंड्रेड। तो क्या हुआ, आपको डिस्काउंट मिल गया दो सौ रुपये। तो ये सिचुएशन है। तो अब इसका आंसर आप कैसे करोगे, पहले तो आप जर्नल बनाओगे, जर्नल बनाओगे, जर्नल में क्या लिखोगे, जर्नल ऑफ, तो जिसका जर्नल बना रहे हो नाम नहीं है तो खाली छोड़ दोगे। फिर फॉर्मेट में डेट, पर्टिकुलर्स, एल एफ, फिर डेबिट रुपीस और फिर क्रेडिट रुपीस। अब इसमें डेट डाल दोगे आप 2021 मई 21 को क्या एंट्री करोगे। तो एंट्री कैसे करेंगे, देखो इसमें अकाउंट्स कितने कितने हैं, अकाउंट्स इसमें कितने हैं। एक तो रमेश को हम, रोहित को हम पे कर रहे हैं, तो एक तो रोहित का अकाउंट हो गया, ऊपर से हमारा कैश जा रहा है तो कैश अकाउंट हो गया, और एक मैंने अभी बताया था आपको डिस्काउंट मिल गया है तो डिस्काउंट का भी अकाउंट हो गया, तो डिस्काउंट रिसीव्ड होगा। जब हम किसी को पे करते हैं तो हमको डिस्काउंट मिलता है। तो अब ये किस तरीके के अकाउंट है, रोहित अकाउंट है एक पर्सनल अकाउंट, कैश अकाउंट है एक रियल अकाउंट, डिस्काउंट रिसीव्ड क्या है एक नॉमिनल अकाउंट है। अब इनके रूल्स क्या कहते हैं, पर्सनल अकाउंट के रूल क्या कहता है, debit the receiver credit the giver. Real account का रूल क्या कहता है, debit what comes in credit what goes out.
और नॉमिनल अकाउंट का रूल क्या कहता है? Debit all expenses and losses and credit all profits and gains, और इसको या प्रॉफिट उसको बोल दो, इनकम बोल दो। तो ये इनके रूल हो गए। अब आपको इससे क्या देखना है कि किसको डेबिट करना है, किसको क्रेडिट करना है। तो अब ये देखो, रोहित, रोहित क्या रिसीव कर रहा है या दे रहा है? देखो हमने रोहित को दिया है तो Rohit is the receiver, receiver का मतलब डेबिट। और कैश जा रहा है हमसे, क्रेडिट व्हाट गोज आउट, क्योंकि हम रोहित को पेमेंट कर रहे हैं तो कैश होगा क्रेडिट। और डिस्काउंट रिसीव्ड, देखो डिस्काउंट रिसीव्ड क्या है, एक्सपेंस तो नहीं है, डिस्काउंट रिसीव्ड है इनकम, इनकम हमेशा क्रेडिट होती है, ठीक है, इनकम क्रेडिट होती है। तो कैश कितना दिया आपने, सेवेंटी एट हंड्रेड दिया। डिस्काउंट कितना दिया आपने, डिस्काउंट कितना मिला आपको, दो सौ रुपये मिला। और रोहित, अ, रोहित के अकाउंट को हम डेबिट करेंगे आठ हजार से, क्योंकि रोहित का अकाउंट खत्म हो गया फुल Settlement में, हिसाब खत्म। तो यहाँ पे एंट्री क्या हो जाएगी, रोहित डेबिट आठ हजार टू कैश अकाउंट, कैश कितना गया है, सेवेंटी एट हंड्रेड गया है, और to discount received account, discount received account. जब हम पेमेंट करते हैं किसी को तो हमको डिस्काउंट मिलता है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। नरेशन क्या होगी, being seventy eight hundred paid to Rohit in full settlement of rupees eight thousand. तो ये इसकी एंट्री हो जाएगी और ये एंट्री हो गई खत्म। तो जब हम किसी को अमाउंट पे करते हैं फुल Settlement में, तो फुल Settlement में हमें देखना पड़ता है कि कितना डिस्काउंट आएगा। तो जितना हम पे कर रहे हैं और जितना हमें पे करना था उसका जो डिफरेंस है वही आपका क्या हो जाएगा, <clears throat> डिस्काउंट हो जाएगा, ठीक है। और जब पे कर रहे हैं तो हमको डिस्काउंट मिलेगा। तो ये थी एंट्री जब अमाउंट किसी को पे की जाती है in full Settlement. So that is it for this lecture. Thank you.